एक मुस्लिम जो थे ना ज़्यादातर कुछ मुस्लिम होते हैं जिनको बोलते हैं आशिक रसूल, ठीक है?
जी। जी, जी। हाँ जी।
मुझे नहीं पता आप किस हद तक हैं, बट ऐसे लोग होते हैं जिनको कहा जाता है आशिक रसूल हैं, ठीक है? वो मैंने मैंने ऐसी भी वीडियो देखी है ख़ासतौर पे पाकिस्तान वाले इलाके में कि वो
हुँ। जी, जी। हेलो।
चढ़ के उन्होंने आशिक रसूल ने अपनी जान दे दी, मतलब गिरा दी अपने आप को खंभों से कि भाई ऐसा क्यों हुआ है।
जी।
तो कहने का मकसद ये कि कुछ आशिक रसूल हैं वो कुछ भी करते हैं और कुछ और जो मसीही होते हैं ना, मसीही होते हैं सब्र मसीह, वो होते हैं आशिक मसीह, आशिक रसूल होते हैं और मसीही होते हैं सब्र मसीह।
जी, जी। जी, जी, क्या माशाअल्लाह जी। माशा जी।
तो हमारे अंदर बहुत सब्र है, सारी बात सारी ये है।
ठीक है, माशाअल्लाह, माशाअल्लाह।
और एग्जाम्पल मिलेंगी आपको ऐसी।
नहीं, नहीं, मेरा भाई मेरी बात सुने, हर गिरोह में ऐसे लोग आपको मिल जाते हैं, जो ऐसी सोच रखते हैं।
जी।
तो मुस्लिम्स में भी ऐसे लोग आपको मिल जाएँगे जो माशाअल्लाह आपकी मसीही तारीख़ में ऐसा सब्र नहीं मिलेगा, जैसा जैसा मुसलमानों ने सब्र करके दिखाया। तो ऐसी कोई बात नहीं है, हर बंदा ऐसा नहीं होता और हम जो इंतहा पसंद है वो मसीहियत में हो या मुसलमानों में हो, हम उन्हें पसंद नहीं करते, अच्छा नहीं समझते।
नहीं बिल्कुल, मैं मैं यकीन करता हूँ कि आप जैसे अच्छे लोग भी हैं और जो है ना फैक्ट्स को समझते हैं।
नहीं जी, नहीं, आप जैसे लोग माशाअल्लाह हुँ। जी, जी।
हम्म हम्म। चलें जनाब शुरू करते हैं।
अच्छा यार मैं हाँ, शुरू कर <clears throat> मेरा भाई मैं सबसे पहले
किस बारे में बात करना चाहेंगे और किस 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 बात पर आप आप जिस टॉपिक पे भी आप बात करना चाहें आप करना चाहें आप कर सकते हैं। और अ, पर जी जी बोलिए।
मेरा भाई मैं आपके कुछ जवाब चाहता हूँ और आपसे कुछ सवाल करना चाहता हूँ। पहली बात तो ये कि अ, मैंने सबसे पहला जो आपका क्लिप देखा था ना, वो ये था कि आपने इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब से कहा था कि वो आपको जवाब दें।
जी जी। जी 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 जी।
याद होगा आपको, ऐसे ही था?
जी जी।
तो मेरा मेरा भाई मैं समझता हूँ कि या
जी जी जी। मुझे मुझे अ, जी जी। जी जी।
अ, मैं समझता हूँ कि अगर मैं एक तालिब इल्म हूँ और मैं तालिब इल्माना सवाल करना चाहता हूँ, तो उसका तरीका क्या है?
जी जी।
फॉर एग्ज़ाम्पल आप जहाँ पढ़ रहे हैं कोई इंस्टीट्यूट होंगे इधर। अब घर में बैठा कोई बच्चा ये कहे हाँ, तो घर में बैठा कोई बच्चा इस तरह कोई वीडियो बना के, क्लिप बना के तो किसी चैनल पे दे दे और कहे जी जो मेरे सवाल का जवाब देगा, तो फिर ही मैं उसके अदारे में जाऊँगा।
हम्म हम्म बहुत सारे।
तो मेरा भाई ये कौन-सा मेथड है? अ, मैं समझता हूँ कि जब किसी से सीखना हो ना कि हमारा मकसद बेसिकली इंतशार फैलाना ना हो, सीखना हो, तो हमें अदारे में जाना पड़ेगा।
सही।
उससे हम सैटिस्फाइड हों या ना हों, एग्री करें या डिसएग्री करें। तो ये तो मेथड होता है यार दुनिया का सारे का मतलब आप जहाँ रहते हैं, हम रहते हैं, हम देखते हैं कि अदारे हैं यार, चैलेंज नहीं किया जाता, वहाँ पर जाके सीखा जाता है। उसके बाद हम डिसएग्री कर सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं।
लेकिन आपका ये जो मेथड था ना इस तरीके से, उलमा कराम मेरा भाई जाहल नहीं होते कि इस तरह की वीडियोस पे कल को 600 बंदा और वीडियो चढ़ा देगा तो हर एक को जवाब देने लग जाएंगे। ये एक मेथड बन जाएगा जो कि मेथड है ही नहीं, मैं समझता हूँ। इसलिए आ, अपना मिर्ज़ा मोहम्मद अली इंजीनियर साहब ने या किसी भी और आलम ने आपसे बात करने की आ, कोशिश ही नहीं की, क्योंकि वो इस बात को मैं समझता हूँ कि जहालत ही समझेंगे मेरा भाई, कि जिस बंदे को यार इतनी नहीं समझ आ रही कि कैसे करनी, तो उससे क्या बात की जाए।
हम्म हम्म, अच्छा।
किस बंदे को इतना ही नहीं पता कि एक तरफ ये कह रहा है कि मैं सीखना चाहता हूँ, दूसरी तरफ चैलेंज भी कर रहा है और इस तरह वीडियोस में जवाब दिए जाते हैं एक दूसरे को।
हम्म हम्म हम्म
ऐसे नहीं होता मेरा भाई। मैं सीखना चाहता हूँ ना क्रिश्चियनिटी के मतलब मुझे कभी कन्फ्यूजन को पेश आती है तो मेरे क्रिश्चियन भाई हैं, मैं उनके पास जाता हूँ। मैंने पीछे पहले भी आपसे जिक्र किया, तो मैं उनसे सीखता हूँ जाके। उन्होंने कभी मुझसे ये नहीं कहा कि ठीक है जी फ़ोन पे, उन्होंने हमेशा कहा कि भाई अगर आपको मसला आप जानना चाहते हैं तो आप आ जाएं। तो मैंने इसमें कभी शर्म महसूस नहीं की, मैं तो चला जाता हूँ और उनसे वो मामला जो मेरे होते हैं वो, ताकि मेरे इल्म में इजाफा हो सके कि आप क्रिश्चियनिटी में आपके किस तरह ये चीज़।
हम्म हम्म
अब मैं भी इधर एक वीडियो बनाऊं और फिर कहूं कि जी मेरा पूरे हाल में क्रिश्चियनिटी पे पूरा सवाल है जी, मुझे कोई जवाब दे, और फिर मैं पीछे लगाऊं जी वर्सेस ये ये, तो मेरा भाई ये चीज़ें जो हैं मैं समझता हूँ कि बेसिकली ये चीज़ ही गलत है।
हम्म हम्म।
और फिर मैं आपको बताऊं कि अगर आपको ये लगता है कि आप क्रिश्चियनिटी की कोई सपोर्ट कर रहे हैं तो यकीन करें आप क्रिश्चियनिटी को ये तरीका अपना के नुकसान पहुंचा रहे हैं। अगर मुसलमान कोई ऐसी हरकत करता है तो हम उसको भी रोकते हैं और उसको भी यही कहते हैं कि मेरा भाई मुसलमानियत को अगर तुम प्रमोट करना चाहते हो तो ये तरीका नहीं। ज़ाहिर बात है इंजील इंजील मुबारक आपने भी पढ़ी है, अल्हम्दुलिल्लाह कुछ शर्फ मुझे भी हुआ, इंजील मैंने पढ़ी, कुरान हकीम भी पढ़ा। तो मैं तो ये समझता हूँ कि जब <clears throat> मुसलमान मुसलमानियत को मैं चाहता हूँ कि मैं प्रमोट करूँ या मैं इसको तकवीयत पहुँचाऊँ, तो मेरा भाई मुझे चाहिए कि जो उसकी तालीमात हैं उस पर अमल करूँ। ठीक है जी, माशाअल्लाह आप यूरोप में रह रहे हैं तो आपको क्या लगता है कि हुकूमत भी आपकी, तो वहाँ पर जो अखलाकी सिचुएशन है, तो क्या मेरा भाई वो क्रिश्चियनिटी के ऐन मुताबिक है? जो फहाशी है, जो इस्तेहसाल हो रहा है, वो ठीक हो रहा है?
हेलो।
जी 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 मेरा भाई, मैंने पूछा है कि क्या वो सब कुछ ठीक हो रहा है, और हम क्या जनाब मसीह अलैहिस्सलाम इस बात पर राज़ी होंगे या जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस बात पर राज़ी होंगे कि लोग भूखों मर रहे हों और फहाशी इस तरह आम हो, ज़िना इस तरह आम हो, ठीक है, लोग भूख से मर रहे हैं और हम ये मुजादला कर रहे हैं, तो इससे ना तो मेरा भाई मसीहत को आ, कोई तकवीयत मिल सकती है और ना ही इस्लाम को। आपका क्या ख्याल है? जी मेरा भाई।